हाय एवरीवन, मैं Shikha Bhardwaj अपने चैनल में आप सभी का वेलकम करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को क्लिक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और साथ में लाइक का बटन दबाना मत भूलिए।
आज बनाएँगे सकट चौथ का प्रसाद और ये प्रसाद मैं आपको दो तरीके से बनाना सिखाऊँगी, एक तो चीनी वाला और एक गुड़ वाला। तो ये प्रसाद बहुत हेल्दी होता है और खाने में बहुत टेस्टी भी होता है क्योंकि इसमें हम तिल यूज़ करते हैं जिसमें कि भरपूर मात्रा में calcium होता है और बहुत ही आसानी से बनाएँगे। तो सकट चौथ का प्रसाद बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तिल लिए हैं, मैंने दो कप तिल लिए हैं क्योंकि मैं दो तरीके से अपना प्रसाद बनाऊँगी। एक तो गुड़ वाला बनाएँगे, एक चीनी वाला बनाएँगे हम। तो ये दो कप तिल है मेरे पास। तो ये दो कप तिल है मेरे पास। एक कप तिल से मैं बनाऊँगी चीनी वाला तिलकुट और एक कप से बनाऊँगी गुड़ वाला तिलकुट। अब यहाँ मैंने थ्री फोर्थ कप चीनी को पीस लिया है और पाउडर बना लिया है इसका। आप यहाँ पर बूरा भी यूज़ कर सकते हैं थ्री फोर्थ कप। इससे हम बनाएँगे अपना चीनी वाला तिलकुट। तो गुड़ वाले तिलकुट के लिए देखिए मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप गुड़ ले लिया है, यानी कि तीन चौथाई कप गुड़ लिया है मैंने। आप गुड़ की जगह पर शक्कर ले सकते हैं, अगर शक्कर मिल जाए आपको तो वो ले लीजिए थ्री फोर्थ कप। तो ये गुड़ है मेरे पास। छोटी इलायचियाँ ले ली हैं और मैंने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, बादाम, काजू, किशमिश और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालेंगे तो अच्छा ही बनेगा हमारा तिलकुट का प्रसाद। सबसे पहले हम अपने तिलों को भून लेंगे, ड्राई रोस्ट करेंगे। तो बस लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करेंगे इसे। तिलों को लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। बस इतना ही भूनना है कि पिंक से कलर के हो जाएं, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे इनको और जलने भी नहीं चाहिए। देखिए तिलों में से हल्की हल्की चटचट की आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई है और कलर भी हल्का चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो बस लो फ्लेम पे इसको भूनेंगे। अब हमारे तिलों में से हल्की हल्की चटचट की आवाज़ सी आ रही है और देखिए कलर भी चेंज हो गया है थोड़ा सा। और इसको बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है बिल्कुल भी, नहीं तो हमारे जो तिल हैं वो कड़वे हो जाते हैं। तो बस इस स्टेज पे अब इसको मैं पैन में से एकदम निकाल लूँगी, क्योंकि गर्म पैन में रखे रहेंगे तो ये भुनते रहेंगे और भी। तो बस इनको हम किसी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं फ़ौरन। तो तिल को कभी भी गर्म पैन में आप मत छोड़िए, इसको फ़ौरन प्लेट में ट्रांसफ़र कर लीजिए इस तरह से। तिलों को देखिए इस तरह से हम प्लेट में फैला लेते हैं ताकि ठंडे हो जाए जल्दी से और फिर इनको हम पीसेंगे। तिल ठंडे हो चुके हैं तो यहाँ हमने लिया है एक मिक्सी का जार और अपने तिल को इसमें डाल देते हैं हम पीसने के लिए। तो सारे तिल मैं एक साथ पीस लूँगी, बाद में इनको दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। हमने सारे तिल ऐड कर दिए हैं मिक्सी के जार में, तो मैं इसको पीस के लाती हूँ और दिखाती हूँ आपको। देखिए हमने अपने सारे तिलों को पीस लिया है।
चार पाँच इलायची के दाने डाल देंगे इसमें छील के और अब इनको मैं दोबारा से पीस लेती हूँ ताकि इलायची के दाने पीस जाएँ हमारे। अब देखिए इलायची के दाने ऐड करने के बाद मैंने इसको एक बार और चलाया ताकि इलायची के दाने भी पिस जाएँ। और अब मैं इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। जो तिल हमने भून के पीसे थे, उनको मैंने देखिए दो जगह डिवाइड कर दिया, क्योंकि हम बनाने वाले हैं दो तरह का Tilkut. तो पहले हम बनाएँगे अपना चीनी वाला Tilkut. एक कप भुने पिसे हुए तिल में हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप पिसी हुई चीनी। तो मैंने चीनी को पीस लिया था, अगर आप चाहें तो आप बुरा यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो मैं थ्री फोर्थ कप यूज़ कर रही हूँ। तो चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अब बस इसको मिक्स करेंगे हम और हमारा Tilkut बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो उसको मिक्स करने के लिए या तो आप हाथ से मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह से, या फिर एक बार मिक्सी में चला लीजिए आप इसको। देखिए मैंने इसमें पिसी हुई चीनी मिक्स कर दी है। अब मैं थोड़ी सी और डालूँगी। देखिए थ्री फोर्थ कप मैंने पूरी इसमें ऐड कर दी चीनी। तो आप अगर कम डालना चाहें तो कम डाल लीजिए। और बस मिक्स कर दूँगी इसको। तो उसको मिक्स करने के लिए आप चाहे तो हाथ से मिक्स कर लीजिए एक बार अच्छी तरह से। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा हाथ से। इलायची तो हमने इसमें पहले ही मिक्स कर दी थी पीसते समय। तो लीजिए हमारा चीनी वाला Tilkut बनके बिल्कुल तैयार है। मैंने इसको एक बार हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लिया था और देखिए कितनी अच्छी तरह मिक्स हो गया है ये। तो कुछ लोग इसमें खोया भी मिक्स करते हैं, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी, उससे ये और भी टेस्टी हो जाएगा। अब मैं कुछ कटे हुए काजू बादाम और कुछ किशमिश ऐड कर देती हूँ इसमें। ड्राई फ्रूट्स को भी मिक्स कर दिया तो हमारा चीनी वाला प्रसाद बनके बिल्कुल तैयार है सकट चौथ के लिए। चीनी वाला Tilkut तैयार है, इसे रखते हैं साइड पे। और जो बचे हुए तिल थे एक कप भुने पिसे हुए, इससे हम बनाएँगे गुड़ वाला Tilkut. तो गुड़ हमारे पास देखिए छोटे पीसेस में तोड़ा हुआ है मैंने इस तरह से। तो अगर आपका शक्कर है तो आप शक्कर को ऐसे ही मिक्स कर लीजिए तिल में, लेकिन ये इसको हम पीसेंगे मिक्सी के जार में। तो ये थ्री फोर्थ कप गुड़ है, इसको हम डाल देते हैं मिक्सी के जार में। अगर आप शक्कर यूज़ कर रहे हैं तब तो आपको पीसने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे हम पीस लेंगे। इस गुड़ को बस एक बार चलाएँगे हम। अब देखिए गुड़ को मैंने बस हल्का सा एक ही बार चलाया है अभी, और ये देखिए पिस गया है। इस गुड़ में हम ऐड कर देते हैं अपने एक कप भुने पिसे हुए तिल। तो देखिए हमने एक कप तिल में थ्री फोर्थ कप गुड़ लिया है। अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। तो अब इनको हम पीस लेंगे एक साथ। इससे क्या होगा कि ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएँगे। बस एक बार चलाएँगे इनको ताकि मिक्स हो जाए अच्छी तरह से।
हमने तिल और गुड़ को बस मिक्सी में एक ही बार चलाया है, बस एक ही बार चलाइएगा इसको, बहुत मत पीसिएगा इसको, और ये तैयार है। ये गुड़ और तिल अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं तो बस मैं इसको एक बोल में निकाल लूँगी। ये तिल और गुड़ वाला मिक्सचर भी हम निकाल लेते हैं एक बोल में, तो हमारा गुड़ वाला Tilkut भी तैयार हो गया है। लीजिए हमारा गुड़ वाला तिलकुट का प्रसाद और हमारा चीनी वाला तिलकुट का प्रसाद दोनों बिल्कुल तैयार हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ मैं ऊपर से ताकि देखने में अच्छा लगे। तो मैंने इसमें कुछ काजू, बादाम और किशमिश ऐड किए थे। अब देखिए कुछ मखाने हैं मेरे पास, ये मखाने भी मैं कट करके डाल रही हूँ ऊपर से ताकि देखने में सुंदर लगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हैं आप डाल सकते हैं। नारियल का बुरादा डाल सकते हैं इसमें, आप चाहें तो थोड़ा सा खोया भी ऐड कर सकते हैं अगर आप पसंद करते हैं, और ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो सकट चौथ के लिए हमारा प्रसाद बनके बिल्कुल तैयार है, हमारा गुड़ वाला तिलकुट और ये हमारा चीनी वाला तिलकुट। तो आज हमने सकट चौथ के लिए दो तरह के प्रसाद बनाए जिनको बनाना बहुत इजी है और जितने इजी हैं उतने ही टेस्टी भी होते हैं और उतने ही हेल्दी भी होते हैं, क्योंकि इसमें तिल है जिसमें भरपूर मात्रा में calcium होता है। तो फ्रेंड्स, सकट चौथ की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।